हेलो फ्रेंड्स, फ्रेंड्स आज से हम लोग आश्राम इरिगेशन डिपार्टमेंट का जुनियोर एसिस्टेंट एक्जाम, आश्राम पुलिस का साब इंस्पेक्टर और कंस्टेबुल का एक्जाम और S.S.C. C.H.S.L. एक्जाम ये तीनों एक्जाम के लिए मैतमेटिक सब क्विस्टें, अगर आपने अभी तक अपना प्यारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या तो सब्सक्राइब कर ले, इस वीडियो को लाइक नहीं क्या तो लाइक कर ले, और फ्रेंड्स वीडियो को देखने के बाद वीडियो कैसा लागा नीचे कमेंट बक्स में कमेंट कर पहला जो question ने इस question में बोल रहा है देखे, 100-1 into 100-2 into 100-3 dot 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 100-200 divided by 100 into 99 into 98 into dot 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 3 into 2 into 1 is equal to, यह जो expression है, इस expression का value हम लोगों को निकलना है, तो यहाँ पर मैं question को यहाँ पर पूरा नहीं लिकुएंगा, क्यों को question को पूरा लेकेंगे तो बहुत time जाएगा, यहाँ पर देखे, जल्दी जल्दी हम लोगों को कैसे सल करना है, देखे, यहाँ पर 100-1, उसके बाद 100-2, उसके बाद 100-3, तो उसके बाद में क्या आएगा, उसके बाद में आएगा, आपका 100-4, उसके बाद आएगा, आपका 100-5, एसे करके यह series चलेगा, एक time में देखे, एक time में एसे, ए सारे नंमबर आपका निचãy हैं ये सारे नंबर मत्दभ वांटव मैं फरील हे यह क्रेंट पर में फ्रक किया जो और यहां पर इस साइड में कुछ नंबर है तो limousक साथ यह चasıहर माल्टिम्टिल्लिकंशन इसाब से सारी नमबर के साथ है जट मींस जीरो के साथ यह सारे नंबर जब आप लोग गुना करेंगे तो उपर में क्या हो जाएगा उपर में हो जाएगा आपका जीरो और नीचे यह सारे नंबर का गुना है तो नीचे यह सारे नंबर रहेगा अब यह सारे नंबर से जब हम लोग जीरो को 3 में हैं तो इस question का correct answer हो जाएगा आपका option 3 और मेरे क्याओ से इस question का solution आप लोगों को समझ में आया होगा चलिए next question को solve करते हैं next question में बोल रहा है देखे 1 plus 1 divided by 1 plus 1 by 2 is equal to यह जो expression है इस expression का बिलू हम लोगों को निकलना है तो चलिए इसका solution चुरू करते हैं तो यहाँ पर दिया गया है देखे 1 plus 1 divided by 1 plus 1 by 2 तो इसको हम लोगों को जलदी जलदी solve करते में ञाद करना है देखे 1 plus, 1 divided by 1 divided by क्या 1 plus 1 by 2 इसको अब हम लोग कैसे solve करेंगे देखे यहाँ पर LCM निचे कुछ नहीं है तो LCM क्या हो जाएगा 2 और कुछ नहीं है मतलब one है क्यों है तो one और two का LCM कितना हो जाएगा two हो जाएगा अभी किकि यह number के निचे कुछ नहीं है तो उस case में हम लोग करेंगे, यह cross गुना कर देंगे, तो 1 into 2 करेंगे, तो यह हो जाएगा आपका 2, तो 2 लिख लिया, उसके बाद यहाँ पर जो sign रहेगा, वो sign को आपको यहाँ पर put करना है, तो यहाँ पर plus है, plus put कर दिया, next यहाँ पर दिखे, उपर में जो number आपको दिय है आपका 2, this is equal to 1 plus, अब देखे, 1 divided by 3 by 2, 1 divided by 3 by 2 है, तो 1 divided by 3 by 2 है, तो 1 और यह division का symbol है, इस division को हम लोग क्या करेंगे, इस division के place में हम लोग कर देंगे multiplication, तो अगर division के place में हम लोग multiplication देंगे, तो यह नीचे जो fraction है, इसको उल्टा करके यहाँ पर लिखना पड़ेगा, त तो finally 2 into 1 करेंगे, तो यह हो जाएगा आपका 2, और नीचे हो जाएगा आपका 3, तो 2 by 3 हो गया आप, that means यहाँ पर 1 divided by 3 by 2, तो यह जो 1 divided by 3 by 2 है, तो 3 by 2 को अगर हम लोग उपर में लेके जाएंगे, तो यह क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा आपका 2 by 3, तो finally यहाँ पर फ then 3 plus 2 करेंगे, तो यह हो जाएगा आपका 5 और नीचे है आपका 3, तो finally यहाँ पर अंसार आगया 5 by 3, और 5 by 3 आपका option 4 में है, तो इस question का correct answer हो जाएगा आपका option 4, और मेरे क्याल से इस question का solution आप लोगों को समझ में आया होगा, अभी मैं आप लोगों को यहाँ पर एक सवा करते हैं, next question, same type of question है, पर तो रासा यहाँ पर लेंती है, इस question का हम लोगों को solution लाना है, यह जो expression है, इस expression का value क्या है, वही यहाँ पर हम लोगों को लाना है, चलिए इस question को solve करना शुरू करते हैं, यहाँ पर, पहले तो हम लोगों को यहाँ पर note down कर लेंगे, दिया गया ह देखिए 1 minus a divided by 1 minus 1 divided by 1 plus a divided by 1 minus यह हम लोग को कुश्चन दिया गया है तो हम लोग यहाँ पर solution शुरू करते हैं देखिए 1 minus a divided by 1 minus 1 divided by अब यह जो expression है 1 divided by यह जो expression है इसको हम लोग simple way करेंगे तो कैसे करेंगे दिखिए यहाँ पर lcm हो जाएगा आपका 1 minus a 1 minus a into cross गुना करते हैंगे तो 1 minus a into 1 यह हो जाएगा आपका 1 minus a 1 minus a then plus a plus लिख लिख लिया उपर में है आपका a तो a को लिख लिख लिया यहाँ पर दिखे, plus है, minus है, यहाँ पर cancel हो जाएगा, तो cancel दे दिया, this is equal to 1 minus a divided by 1 minus, आप यहाँ पर दिखे, यहाँ पर remaining है आपका 1, उपर में है आपका 1, और यहाँ पर रह गया है आपका 1, और divided by है आपका 1 minus है, तो यह हम लोगों ने लिख लिया, this is equal to 1 minus a divided by 1 minus, आप यह दिखे, 1 divided, यह symbol है आपका divided, ठीके, यह division का symbol है, तो 1 divided by 1 minus, 1 divided by 1 divided by 1 minus A, तो यहाँ पर हम लोगों को इसको reciprocal करके उपर में लेका जाना है, तो reciprocal करेंगे मतलब इसका उल्टा कर लेंगे, तो क्या हो जाएगा, उल्टा जब करेंगे, 1 divided by 1 minus A का उल्टा करेंगे, तो यह हो दिखे, 1 minus A, पर यहाँ पर 2 term है, इसलिए यहाँ पर हम लोगों को एक bracket दना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर 2 term है, तो 2 term और sum ने एक minus है, इसलिए यहाँ पर हम लोगों को एक bracket देके ही, इस expression का यहाँ पर reciprocal करके, पूट करना पड़ेगा, इस इकले टू 1 minus A divided by, आप यहा जाएगा, दिखे, 1 minus into 1, तो यह हो जाएगा आपका 1, then minus minus मिलके यह हो जाएगा आपका plus A, आप दिखे, minus 1 plus 1 cancel हो गया, तो finally यहाँ पर आ रहा है, दिखे, 1 minus A उपर में है और नीचे है आपका A, तो finally यहाँ पर 1 minus A by A करेंगे, तो यह हो जाएगा आपका 1 और 1 minus 1 करने के बाद यह मिल गया 0, और 0 दिखे, आपका option 4 में है, तो इस question का correct answer हो जाएगा, आपका option 4, और मेरे क्याल से, इस question का solution आप लोगों को समझ में आया होगा, तो रहा सा लेंती था पर यहाँ पर बहुत सर एश्वेंट्स, इस question को अच्छी तरह से similar way नहीं कर पाएंगे, बहु is equal to star divided by 12 and half, then the value of star is, यह जो star है, इस star का value हम लोगो को ला रहा है, तो चलिए इसको solve करना शुरू करते हैं, 50 divided by star, तो star को हम लोगी x assume कर लेते हैं, तो 50 by x is equal to star को हम लोगो ने x assume कर लिया, तो x divided by 12 and half, अभी दिखे, friends, 12 and half को हम लोग कैसे similar way करेंगे, 12 and half को कैसे similar way करेंगे 12 and half, तो 12 plus 1 by 2, this is equal to, यहाँ पर LCM हो जाएगा आपका 2, 2 गुना कर देना है, cross गुना कर देना है, 2 into 12, 24, then plus 1, और 24 plus 1 करने के बाद यह हो जाएगा आपका 25 by 2, तो यहाँ पर आम लोग लिख लेंगे, 25 by 2, 12 and half को सिंगले करके, आम लोगो को 25 by 2 मिला है, तो आम लोगो नह अभी यहाँ पर आम लोगो क्रोस कर देंगे, तो 15 to 25 by 2 is equal to x square, this implies, अभी दीकर 2 से इसको काटने तो यह हो जाएगा आपका 25, तो 25 into 25 करने के बाद यह हो जाएगा आपका 25 square, और right side में हैं आपका x square, square square cancel हो गया, तो finally यहाँ पर देखे, x का below आगया आपका 25, और 25 आपका option 4 में हैं, तो इस question का correct answer हो जाएगा आपका option 4, और मेरे क्याल से इस question का solution आप लोगो को समझ में आया होगा, चलिए next question को समझ करते हैं, next question दिखे friends, इस तरह का question काफी important रहता है exam के लिए, हर साल इस तरह का equation exam में पोचा जाता है, तो चलिए इसका solution शुरू करते हैं, मैं यह पर पूरा detail में यहाँ पर आप लोगो को समझाओंगा, आप यहाँ पर short में भी कर सकते हैं, question को पूरा ना लिखे भी आप यहाँ पर कर सकते हैं, तो यहाँ पर make कर लता हूँ, तो 11, then root of 19, then plus root of 29, then plus root of 49, तो यहाँ पर दिखे friends, पहले तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंग 29 plus, अब यह जो root 49 है, इस root 49 को हम लोग क्या लिख सकते हैं, root of 49 को हम लोग लिख सकते हैं, 7 square, square root cancel हो रहा है, तो यहाँ आ रहा है, आपका 7, that means यह जो root of 49 है, इसका बिलू कितना मिला है 7, तो यहाँ पर हम लोगों ने 7 put कर लिया, this is equal to root of 5 plus, root of 11 plus, root of 19 plus, आप 29 plus 7 करने के ब root, अब root of 36 को क्या लिखेंगे, root of 6 square, square root cancel हो गया, तो यह कितना हो जाएगा 6, that means यहाँ पर 6 मिला है, तो हम लोगों ने 6 लिख लिख लिया, this is equal to root of 5, then plus root of 11, then plus root of 19 plus 6 करने के बाद यह हो जाएगा आपका 25, this is equal to 5 plus root of 11, plus, यहाँ पर दिखे, root of 25, तो root of 25 कितना होगा, root of 25 को हम लोग लिख सकते है, 5 square, square root cancel करने के बाद यह हो रहा है आपका 5, तो यहाँ पर मिल गया 5, this is equal to root of 5 plus, root of 11 plus 5, 11 plus 5 करने के बाद कितना होगा, यह हो जाएगा आपका 16, और root of 16 कितना होगा, root of 16, root of 16 को हम लोग लिखेंगे, 4 square, square root cancel होगा, यह हो जाएगा आपका 4, त रूट अबर आफ 9 को आप लोगों को समझ में आया होगा अभी यहाँ पर आप लोगों को यह सारे चीज़े नहीं लिखना है एक्जम में आप यहाँ पर जल से जल कर लेंगे कैसे रूट अबर फुटीनायन का अब़लू हो गया आपका सेवन तो यह सेवन यह सेवन इसको काट दिया उसके बादत ट्वंटिन प्लस सेवन 36 ऊचेश का रूट लेंगे तो यह हो जाएगा आपकाइस इसको काट दिया 19 प्लस सिक्षिंग को लिखके आप लोगों को सल करना नह लोगों को डिटेल्स में समझाया किस तरह से यहां पर आप डिटेल्स करेंगे यह समझाया हाला कि अग्जाम में यह अप्रोच आप लोगों को फॉलो करना नहीं हे चलिए Next Quesn को गलत आंसर करके आएंगे कैसे देखे आप लोग समझे उपर में देखे 5 प्लास 5 प्लास 5 प्लास 5 20 20 divided by 20 divided by 5 और नीचे देखे 3 plus 3 plus 3 plus 3 करने के बाद कितना आएगा 12 12 divided by 12 divided by 3 उपर में 20 divided by 5 यह हो जाएगा आपका 4 और नीचे 12 12 divided by 3 यह हो जाएगा आपका 444 कैंसर हो गया आंसर वान और उप्शन वान में वान है बहुत सरे स्ट्वेंट से आप और उप्शन वान मार करके आएंगे हाला कि यह गलत है क्यूँ दिखे फ्रेंड्स यहाँ पर दिखे इस तरह का क्विश्चन आप लोगों को क्या करना है इ अदमास मतलब 20 से होता है आपका ब्रेक्ट उसके बाद ओफ डैन डिविशं देन माल्टिप्लिकेशं देन एडिशन देन सब्ट्रक्शन इसी क्रम में ही आपको यहाँ पर करना है तो पहले तो यहां पर दिखे उपर में दिखे ब्रेक्ट है तो ब्रेक्ट के अंदर में जो XR में जो नंबर से इनकों हम लोग को पहले काम करना है तो ब्रैकेट में दिखेए 5 5 5 5 5 5 करेंगे तो यह हो जाएगा आपका 20 और डिबाइड़ हो जाएगा आपका 5 अब नीचे दिखेए नीचे तो bracket नहीं है, off नहीं है, पर divide है, division, divide division symbol यहाँ पर है, तो पहले हम लोगों को यहाँ पर division के उपर काम करना है, so 3 divided by 3, 3 divided by 3 करने के बाद यहाँ पर कितना हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा आपका 1, next यहाँ पर दिके 3 plus 3 plus 3, मतलब 9, 9 plus 1 10, तो divided by हो गया आपका 10, this is equal to, आप उपर में हो जाएगा आपका 4, और नीचे हो गया आपका 10, अभी 2 से इसको कटेंगे तो यह हो जाएगा आपका 2, 2 से इसको कटेंगे तो यह हो जाएगा आपका 5, finally यहाँ पर दिके इसका अंसार मिल गया 2 by 5, और 2 by 5 आपका option 4 में है, तो इस question का correct answer हो जाएगा आपका option 4, और मेरे कैल से इस question का solution आप लोगों को समझ में आया होगा, चलिए next question को solve करते हैं, next question देखिए तोरा सा आसान सा सवाल है, next question में यहाँ पर बोला गया है, 0.1 into 0.01 into 0.001 into 10 to the bar 7 को हम लोगों को गुना करके answer रहना है, आप 10 to the bar 7 का मतलब क्या है, 10 to the bar 7 मतलब 10 को आपको 10 times गुना करना है, 10 को आपको 10 times गुना करना है, तो 10 जब आप यहाँ पर 10 times गुना करेंगे, that means 1 देखिए आपको यहाँ पर 7 0 पुट करना है, तो 4, 5, 6, 7, तो 10 to the bar 7 करने के बाद यह आएगा, अभी यहाँ पर decimal पुट करना है, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो 6, please left side में आक तो यहाँ पर decimal पुट कर दिया, और decimal के बाद सभी 0 cancel हो जाता है, तो यहाँ पर सभी 0 cancel हो जाएगा, finally यहाँ पर answer आ रहा है आपका 10, और 10 देखिया आपका option 4 में है, तो इस question का correct answer हो जाएगा, आपका option 4 और मेरे क्याल से इस question का solution आप लोगों को समझ में आया होगा, चलि आपर दिखेंगे एक symbol है, जैसे कि एक symbol है, यह से करके 4, इसको हम लोग पढ़ेंगे, modulus of 4, modulus of 4, modulus of 4, modulus of 4 कितना हो जाएगा, इसका बेलू हो जाएगा आपका 4, तो different क्या है, माल लिग यह modulus of minus 4 हो जाएगा आपका plus 4, मतलब यह जो symbol है, यह symbol positive number को तो positive रखता है, negative number को भी positive यह symbol का खासियत यह है, यह symbol positive number को तो positive रख लाता है, negative number को भी positive कर लाता है, तो मतलब modulus of minus 2 यह हो जाएगा आपका 2, modulus of plus 2 तो 2 है यह, modulus of minus 2 भी यह कर देता है आपका plus, तो modulus मतलब modulus of plus minus करने के बाद आंसार हमेशा plus में ही आएगा, यह symbol minus को plus कर देता है, तो यह आप लोग को द्यान में रखना है, सिर्व अगर आप यह द्यान में रख लेंगे, तो modulus related problem आप अराम से solve कर लेंगे, चलिए इसको simplify करना शुरू करते हैं, तो उपर में दिखे 9, अब modulus में, modulus के अंदर दिखे 3 minus 5, तो 3 minus 5 करने के बाद यह हो जाएगा, आपका minus 2 तो minus 2 पूट कर लिया, then minus 5 into, modulus of 4 कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा, और divided by है आपका 10, नीचे दिखे, minus 3 into 5 यह हो जाएगा आपका 15, then minus 2 into 4 यह हो जाएगा आपका 8, then divided by 2, अब उपर में दिखे, उपर में दिखे, यह modulus of minus 2, तो modulus of minus 2 यह हो जाएगा आपका 2, यह जो modulus of minus 2 है, यह हो जाएगा आपक 2, 9 into 2 करने के बाद यह हो जाएगा आपका 18, then minus 5 into 4, यह हो जाएगा आपका 20, divided by 10, नीचे है आपका minus 15, minus 8, divided by 2, अभी यहाँ पर यहाँ से आप लोगों को बदमाश रूर लगाना है, जान रखेगा, बार-बार हो यह बात बोल रहा हूँ, इस तरह का question सर्फ करने के लिए आप लोगों को बदमाश रूर लगाना है, तो B से bracket, तो bracket नहीं है, O से off, off नहीं है, D से divide तो पहले यहाँ पर division दिखाई जारा है, division हम लोगों को करना है, so 18 minus 20 divided by 10 करेंगे तो यह हो जाएगा आपका 2, और नीचे दिखे minus 15 minus, 8 divided by 2 करेंगे तो यह हो जाएगा आपका 4, अभी दिखे उपर में 18 minus 2 करेंगे तो यह हो जाएगा आपका 16, और नीचे minus 5 15 minus 4 करेंगे तो यह हो जाएगा आपका minus 19, तो finally आपर answer आ गया minus 16 by 19 और minus 16 by 19 आपका option 3 में है तो इस question का correct answer हो जाएगा आपका option 3 और मेरे क्याल से is question का solution आप लोग को समझ में आया होगा तो friends इस वीडियो में सिर्वी ते है friends ये video कैसा लगा आप नीचे comment box में comment करके जुरूर बता है इस video को like करें अपने सारे friends के साथ share करें और अगर आपने अभी तक अपना प्यारा चनल को subscribe नहीं के तो जल्द से जल्द subscribe कर ले thank you friends for watching this video